I P L दो हज़ार इक्कीस का फाइनल पंद्रह अक्टूबर को खेला जाना है। ये नौवां मौका होगा जब चेन्नई की टीम I P L का फाइनल खेलेगी। पहले क्वालिफायर में दिल्ली को आखिरी ओवर में धोनी ने अपने धुआंधार अंदाज में बल्लेबाजी कर बाहर का रास्ता दिखाया था। ये धोनी का दसवां I P L final है। चेन्नई की टीम में अनुभव की कोई कमी नहीं है, टीम संयोजित है और फाइनल में अपने रंग में होगी। I P L शुरू होने से पहले चेन्नई को बूढ़ों की फौज कहा गया था, लेकिन इसके उलट इस टीम ने धमाकेदार खेल दिखाया। चेन्नई ने युवा संयोजन का रथ बनाया और उस रथ के अनुभव रूपी घोड़े पर धोनी जैसा सारथी टीम को फाइनल तक ले गया। चेन्नई की टीम ने दिखाया कि क्लास ही टिकाऊ होती है और फॉर्म तो आती जाती रहती है। आपको बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी ये वो नाम है जिसके बिना C S के की टीम अधूरी है। बड़े मैचों का इन्हें अपार अनुभव है। बड़े मैच इन्होंने अपने शांत और साथे दिमाग से जितवाए हैं। धोनी का हाथ वो पारस का पत्थर है, जिस भी खिलाड़ी को ये छू लेते हैं वो सोना हो जाता है। दूसरे खिलाड़ी के बारे में बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़। चेन्नई की टीम में ऋतुराज सबसे युवा खिलाड़ी हैं। वे सिर्फ चौबीस साल के हैं। धोनी की निगरानी में इस खिलाड़ी ने I P L दो हज़ार इक्कीस में गजब का प्रदर्शन किया। इन्होंने पंद्रह मैचों में छह सौ तीन रन ठोक डाले हैं। वो लीग में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं, जिसमें उनका लगाया एक शतक भी शामिल है। रवींद्र जडेजा जडेजा टीम के लिए उस त्रिशूल की तरह हैं जो बल्लेबाजी, गेंदबाजी और फील्डिंग सभी में फिट बैठते हैं। रवींद्र जडेजा ने अपने प्रदर्शन से चेन्नई को फाइनल में पहुंचाने में काफी उपयोगी योगदान भी दिया है। जडेजा ने चेन्नई के लिए पंद्रह मैचों में ग्यारह विकेट लिए और दो सौ सत्ताईस उपयोगी रन बनाए। उन्होंने डेथ ओवरों में अपनी तूफानी बल्लेबाजी से अहम मौकों पर टीम को मुसीबत से निकाला। ड्वेन ब्रावो अपने ऑलराउंड प्रदर्शन से इस खिलाड़ी ने चेन्नई की टीम और उनके दर्शकों के दिल दिमाग में अपनी एक अलग ही जगह बनाई है। डेथ ओवर में गेंदबाजी हो या बल्लेबाजी, ये खिलाड़ी हमेशा अपने प्रदर्शन से चकित करता आया है। दिल्ली के लिए फाइनल में ये जीत में सूत्रधार साबित हो सकते हैं। ब्रावो के नाम में एक I P L में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड भी है। शार्दुल ठाकुर पिछले कुछ सालों में ये खिलाड़ी चेन्नई के लिए हनुमान बनकर आया है। जब भी मुश्किल आई आगे आ गया। I P L दो हज़ार इक्कीस में अभी तक ये खिलाड़ी अठारह विकेट चटका चुका है। जब भी धोनी को विकेट की दरकार होती है वो ठाकुर का मोबाइल नंबर घुमा देते हैं। ये खिलाड़ी टीम को अपनी बल्लेबाजी से भी योगदान देता है। ठाकुर गेंद को विकेट के दोनों तरफ स्विंग करा सकते हैं। हाल ही में उन्हें टीम इंडिया के पंद्रह सदस्यीय दल में शामिल भी किया गया। ANP times की रिपोर्ट।